दोस्तो भारत इतिहास रचने के लिए तयार है चूँकि इस रो ने अपना तीसरा चंद्रमिशन चंद्रयान 3 लॉंच किया है यह मिशन जो चंद्रयान 2 का ही सबसिक्विंट है चंद्रमा की सतह पर सफ्ट लेंडिंग करने और एक रोवर तेनात करने का प्रयास करेगा सफल होने पर भारत चंद्रमा पर उतरने वाले विशिष्ट देशों में सेग बन जाएगा केवल तीन देश ही इस उपलवधी को हासिल कर पाए है एक है संयूक्त राज अमेरिका दूसरा पुरो सोवियत संग और तीसरा चीन है दोस्तो आज मैं आपको पांच ऐसी रोचक बात पर ना और चंद्रमा की सतह का पता लगाना है इसमें एक लेंडर और रोवर शामिल है जिसे SDSC, SHAR, स्री हरी कोटा से LVM3 नामक रोकेट दौडा अंतरिक्ष में लौंच किया गया था चंद्रियान 2 जिसे 2019 में लौंच किया गया था इसमें एक और बीटर, एक लेंडर औ और बीटर अभी भी कारी शील है और संगठन को मुलिवान डेटा प्रदान करता है जिसे बाहो बली रॉकेट के रूप में भी जाना जाता है चंद्रमा लेंडर विक्रम का समर्थन करेगा जिसे अब लौंच वीकल मार्ग 3 के नाम से भी जाना जाता है जो की 43.5 मीटर लं जो एक बड़ी सफलता थी और जिसके परी नामों ने पूरी दुनिया को चौका दिया इस मेशन के दोरान चंद्रमा की सतव पर पानी के मौजूदगी का पता लगाया गया था चंद्रियान 3 को 14 जुलाई 203 को दो पहर दो बच कर 35 मिनट में आंध्र प्रदेश के स्री हरी कोटा जधित 27 धवन अंत्रिक्ष केंद्रे से लौंच किया गया था अंत्रिक्ष यान को लौंच वीकल मार्ग 3 द्वारा लौंच किया गया था इसमें एक लेंडर और एक रोवर है अगस्त में सतव पर उतरने के बाद रोवर चंद्रमा की सतव पर तेनाथ होगा और पता लगाएगा यान चंद्रमा के दक्षिनी धुरूपर उतरने के लिए तयार है जहां चंद्रयान वन ने बानी के मौजूदगी का पता लगाया था चंद्रयान 3 को अपने पहले भेजे गए सबसिक्वेंट की तुलना में अधिक विश्योसनी बनाने के लिए इस रुद्वार संसोधन किया गया है यान में लेंडर विक्रम जिसका नाम विक्रम सारभाई की नाम पर रखा गया है दोर प्रग्यान और एक प्रनोधन मौडियूल शामिल है विक्रम लेंडर का वजन 1752 किलोग्राम है जो इसके पिछले संस्करन की तुलना में लगभग 280 किलोग्राम भारी है बढ़ा हुआ वजन मुख्य रूप से इस रुद्वारा बढ़ती गई अतिरिक्त सावधानियों के कारण है इस बार सफल लेंडिंग सुनेश्चित करने के लिए विक्रम चंद्रमा की सतह पर अपनी मकसद को पुड़ा करने के लिए अधिक इंजन ले जाता है यान को करे परिक्षनों से गुजरना पड़ा है और इसमें कई सुरक्षा हो पाए है ताकि यह सुनेश्चित किया जा सके कि इस बार मीशन सफल हो उमीद करता हूँ आपको यह वेडियो पसंद आयोगे मिलता हूँ आपसे एक शांदर वेडियो साथ तब तक के लिए गुडवाए